स्वागत हे दोस्तों, युनिवस ओरिजिन पर आपका, कोरोना महमारी में सावधानी रखे और नरेंद्र मोदी के मिशन में जुड़ना ना भूले, बारी-बारी हाथ को धोएं, सोसियल डिस्टेंस रखे और मास्क पहने, युनिवस ओरिजिन आज आपके लिए एक बड़ी जैसे कि आप जानते है, PUBG Mobile को इंडियन गेवर्मेंट ने बैन किया है, जिसकी बजह से इंडिया में आपको उसका अपडेट नहीं मिल रहा और प्लेस्टो उपर नहीं दिख रहा पूरी दुनिया के 24 पीसदी डाउनलोड सिर्फ इंडिया में थे, यानि कि सबसे बड़ा प्रॉफिट उनको इंडिया से मिलता था, अब अगर वो ये ना चलाए इंडिया में तो उनको सबसे बड़ा लॉस होगा तो वो उनकी और से सबसे ज़्यादा ट्राय करेगे कि इंडिया में पप्ज फिर से लांच करे पहले पप्जी मोबाईल की बाद जियो से चल रही थी इंडिया में फिर से लाने के लिए, लेकिन अब कुछ रीजन की बजह से उनकी बात रोग दी गई है, और अब वो एटेल से बात कर रहे है ऐसा हो सकता है कि जियो के साथ बात कुछ जमीना हो एटेल ट्राय कर रहा है कि बोला सके पप्जी को इंडिया में उसकी साथ उसके टीम ने इंडिया में भी लोगों को हाय करना सुरू कर दिया है तो अब वो पूरा चेंज होके इंडिया में आ सकता है, तो देखते हैं Let's Hope for the Best आप बताए आप इंडिया में चाहते है की नहीं पप्ज को, आना चाहिए की नहीं, आए तो किसके साथ आए कमेंट करे आपके व्यू और आपके सभी दोस्तों को शेर करेगे गे गुद नियूज सब्सक्राइब करे और लाइक करना ना भूले